Find the equation of tangent line to the curve by equal to x square minus 2x by equal to x square minus 2x plus 7 which is parallel to the line. हमें ऐसे tangent का पता करना है जो इस line के कैसा हो parallel हो. तो हम सबसे पहले dy upon dx को find out करेंगे dy upon dx 2x minus 2 हो जाएका. अब dy upon dx हमें क्या बताता है tangent की slope बताता है. तो slope of tangent कितना हो जाएगा 2x minus 2 हो जाएगा अब जो tangent इस line के parallel है तो हम इस line की slope को find out करेंगे. सिलोप को find out करने का फार्मूला होता है किसी भी line की सिलोप को find out करने का फार्मूला होता है minus coefficient of x upon coefficient of y तो इससे find out कर लिया है minus x का coefficient यहाँ पर 2 है y का coefficient यहाँ पर minus 1 है तो 2 आ गया हम उसे इससे भी find out कर सकते थे y equal to लिख सकते थे हम 2x plus 9 तो इस स्लोप कितनी आ जाती उसकी तू आ जाती अब यह भी टेंजेंट की स्लोप है और टेंजेंट इस लाइन के पैदल है दो पैदल लाइन की स्लोप कैसी होती है एक्वल होती है तो टू एक्स माइनस टू किसके एक्वल होगा टू के एक्वल होगा तो टू एक्स माइनस करेंगे इस कर्में पूट करेंगे तो बाइक पॉल टू एक्स की जगह एक तू लिखा तो तू स्कॉर माइनस टू इन्टू टू पिलस सेवन सो दिस सेवन सो पॉांट ओफ कॉंटेक्ट कितना आ गया तू अपॉन सेवन आ गया उकी सो एक्विशन ऑफ टेंजेंट इस फार इस लाइन के सिलोप को फाइंड आउट करना है जो इस लाइन पर कैसा हो परपेंडिकुलर हो ओके सो टेंजेंट इस परपेंडिकुलर तू इस लाइन हम इस लाइन के सिलोप को find out करेंगे जिसे हमने m1 माना है तो m1 equal to slope of लाइन है इस फारी फार्मॉल्य का इस करेंगे minus coefficient of x minus 15 upon coefficient of by 5 तो फ्री आ जाएगा हम सपोच कर लें m2 to x-2 है जो कि इसके कर्व को डिफनस्पिड करने पर आया है तैंजेंट की सिलोप होगी अब ये वाली लाइन और टेंजेंट आपस में कैसे हैं पर्पेंडिकुलर है जब दो लाइन पर्पेंडिकुलर होती है तो M1 into M2 equal to क्या होता है माइनस बन होता है M1 into M2 क्या होगा माइनस बन होगा तो M1 कितना है 3 है M2 2x माइनस 2 लिया माइनस बन किया तो हमें x की value कितनी आगे 5 upon 6 आगे x की value 5 upon 6 आगे x की value को 5 upon 6 इसे में दखेंगे तो हम y की value मिलेगी जो की point of contact होगा इसे में दखने पर simplify किया तो point of contact आगया 5 upon 6,217 upon 36 point of contact आगया अब हमें equation को find out करना है तो tangent इस पर perpendicular इस line पर, इस line की slope 3 है तो tangent की slope कितनी होगी minus 1 by 3 होगी इस formula करेंगे हम M1 into M2 equal to minus 1 का इस करके हम tangent की slope को क्या कर सकते हैं find out कर सकते हैं तो वो क्या आएगी minus 1 by 3 आएगी तो अपना जो equation of tangent होगा by minus by 1 slope minus 1 by 3 होगी क्योंकि इस line पर perpendicular है इस line की slope 3 है तो जो line सपुछ करो जे वाली line है आपकी 5 by x minus 15y इसकी slope कितनी है 3 है तो इस पर कितनी भी line perpendicular होगी उन सब की slope कितनी होगी minus 1 by 3 होगी ओके तो minus 1 by 3 x minus 5 upon 6 अब इसका हमने क्या किया LCM लिया तो 36 LCM 36y minus 217 equal to minus 1 by 3 इसका हम LCM लेंगे तो 6 x minus 5 upon 6 हो जाएगा अब ए 18 हो गया ओके इसको cancel करेंगे तो 2 आएगा 2 का हमें से into करेंगे तो अपने line tangent का equation होगा 12 x plus 36y minus 227 equal to 0 जे उस tangent का equation होगा इस curve के tangent का equation होगा जो इस वाली line पर कैसा है perpendicular है ओके understood so that the tangent to the curve y equal to 7 x cube plus 11 at the point where x equal to 2 and x equal to minus 2 are parallel हमें यह पता करना है कि इस curve के tangent होगा और x equal to minus 2 पर जो टेंजेंट होगा दोनों आपस में कैसे हैं पैदल है तो हमें यहां पर टेंजेंट के question निकालने की जहुत नहीं हम slope को find out कर लेंगे यह दोनों की slope इतकोल आती है दोनों point पर तो वो टेंजेंट कैसे हो जाएंगे पैदल होगा okay answer by equal to 7x cube plus 11 है तो dy upon dx कितना हो जाएगा this is 21x square होगा dy upon dx कितना होगा 21x square होगा अब slope of tangent slope of tangent at x equal to 2 tangent की slope हम x equal to 2 पर find out करेंगे तो इक क्या हो जाएगा this is dy upon dx at x equal to 2 so this is 21 into 2 square so this is 84 up slope of tangent at x equal to minus 2 slope of tangent at x equal to minus 2 so dy upon dx at x equal to minus 2 so dy upon dx this is 21 into minus 2 का whole square so this is 21 into 4 equal to 84 ओके बोद दा स्लोप्स आर एक्वल हैंस टेंजेंट्स आर पैदल हैंस tangents टेंजेंट्स आर पैदल टेंजेंट्स कैसी होगी पैदल होगी तो औरनों टेंजेंट्स आपस में कैसी होगी पैदल होगी ओके अंडेस्टूट् find the points on the curve by equal to x cube at which the slope of tangent is equal to the by coordinates of the point. इस curve पर हमें by equal to x cube कर ऐसे points का पता करना है जिसमें tangent का slope उसके by coordinates के equal हो. सबसे पहले हम dy upon dx नकालेंगे तो 3x square एगा, let's require quantity x not y not ले लिया. dy upon dx at x not y not equal to क्या होगा? 3x square, 3x not square होगा. इस slope of tangent हो जाएगा. अब इस slope of tangent किसके equal है? by coordinates के equal है. so 3x not square equal to y not. this is equation 1. अब this point lie on this curve. यह बाला point इस curve पर भी लाई करता है. तो दूसरा equation क्या बनेंगा? दूसरा equation बनेंगा y not equal to x not का cube. this is दूसरा equation. because this point x not y not lie on this curve. y equal to x cube इस point पर वह क्या करता है? लाई करता है. from 1 and 2. x not cube equal to क्या हो जाएगा? 3x not square. okay. so this is x not cube minus 3x not square equal to 0. okay. और हम इसको क्या कर लेंगे? solve कर लेंगे equation. तो x not square common निकाला गया. this is x not minus 3 equal to 0. okay. understood? अब आईदर x not का whole square equal to 0 और x not minus 3 equal to 0. okay. understood? So, इससे क्या पता चलता? इससे x not equal to 0 आ गया. और इससे x not equal to 3 आ गया. अब हम इस value को इसमें पुट कर देंगे equation बन में. इस 2 में. तो y not कितना आ जाएगा? y not equal to क्या हो जाएगा? 0 का cube. इधर y not क्या जाएगा? this one. 3 का cube. So, this is y not equal to 0. y not equal to 27. So, required point. required point क्या होंगे? required point is पहला होगा 0, 0 और दूसरा क्या होगा? 3, 27. यह अपने answer हो जाएगा. इन दो point प्यादी हम इसमें tangent खीचते हैं. तो जो tangent का slope होगा, वो किसके equal होगा? y coordinates के equal होगा. ओके? tangents का slope किसके equal होगा? y coordinates के equal होगा. तो please make a note. For the curve, y equal to 4x q minus 2x raise to power 5. Find all the points at which the tangent passes through the origin. Let, point on curve b, x naught, y naught, where tangent passes through origin. जहाँ पर tangent origin से क्या हो रही है? pass हो रही है. तो सबसे पहले हम इसे differentiate करेंगे. d upon dx by equal to d upon dx, 4x q minus 2x raise to power 5. This is dy upon dx. This is 12x square minus 10x raise to power 4. Okay, now dy upon dx at x naught comma y naught. So, this is 12x naught square minus 10x naught raise to power 4. So, this is the slope of the tangent. Okay, so equation of tangent. equation of tangent at x naught comma y naught. This is y minus y naught equal to 12x naught square minus 10x naught raise to power 4. This is x minus x naught. This is x minus x naught. अब this curve passes through this tangent. Passes from origin. कहाँ से pass हो रही है? Origin से pass हो रही है. 0, 0 से. तो इहाँ पर x की जगह हम 0 put करेंगे. y की जगह 0 put करेंगे. तो 0 minus y naught equal to 12x naught square minus 10x naught raise to power 4. और यहाँ पर इसकी जगह पर करेंगे. तो this is minus x naught. यह हो गया. ओके. तो y equal to हो जाएगा. y not equal to क्या हो जाएगा? 12x naught square minus 10x naught raise to power 4 into x naught. ओके. इस इक्वेशन बन ले ले हम से. इस इक्वेशन बन. अब this curve जो अलसो पासेश थ्रू. इस curve जो अलसो पासेश थ्रू. 0,0 point on the curve है. तो हम इसको यहाँ पर satisfy कर ले है. इससे क्या imply होता है? y not equal to 4x naught cube minus 2x naught raise to power 5. ओके. this is equation 2. अफ रूम 1 and 2. यह हुजाएगा आपका. 4x naught cube minus 2x naught 5 equal to this one. this one is 12x naught cube minus 10x naught 5. x naught का भी अंदा इंटुका भी आगया. okay. now. this is इसको अमस्तरब लाएगा औ इसको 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 इस्तरब ले आएगा. this is minus 2x naught raise to power 5. इसको left hand side मेले जाएगे. so 10x naught raise to power 5. this is 12x naught का cube minus 4x naught cube. so this is 10, 8 हो जाएगा. 8 x naught raise to power 5 and this is also 8 x naught cube. okay. 8 say it cancel हो गया. so this is x naught raise to power 5 minus x naught cube equal to 0. x naught cube को common ले ले. so this is x naught square minus 1 equal to 0. so x naught equal to 0 होगा. या फिर x naught square equal to 1 होगा. so x naught equal to plus minus 1. okay. अब हमें x की 3 value मिल चुकी है. अब इस x की 3 value को हम इसमें put करने तो हमें y naught भी मिल जाएगा. put in equation second. these value. put these values in equation second. so y naught equal to. इसको put करेंगे हम तो 4 ये पूरा 0 हो जाएगा. x naught. x naught की जगह हम 0 put करेंगे. तो y naught क्या जाएगा? 0 आ जाएगा. तो हमें ये quant मिल जाएगा. 0, comma 0. 0 ये cancer अपना ये हो जाएगा. अब हम x naught की जगह क्या put करते हैं? 1 put करते हैं. x naught equal to 1. तो y naught क्या होगा? इसमें रखे हम. y naught equal to होगा. 4 into 1 का cube. minus 2 into 1 raise to power 5. तो this is 4 minus 2 equal to क्या होगा? 2 होगा. तो this is 1, 2 होगा. कितना होगया? 1, 2 होगया. अब अंगली भार हम x naught equal to क्या put करें? minus 1 put करें. इन दिस में. तो this is y naught equal to क्या होगा? 4 minus 1 का cube minus 2 minus 1 raise to power 5. तो this is 4 minus 4 होजाएगा. 4 into minus 1 minus 2 into minus 1. तो this is minus 4 plus 2 equal to minus 2. तो एक point होगा minus 1, minus 2. तो ती तीन point आगे. पहला answer क्या होगा? पहला answer आपका यह होगा. this one. ओके? 0,0. second answer 1,2. एंड थर्ड आँशर. minus 1, minus 2. ओके? हमें x की तीन value मिली. इन corresponding three values के corresponding हमें by की भी three values मिलेंगी. तो तीन points होगे. जहाँ पर tangent ड्रॉ करने पर. तेंजेंट कहां से पास होगा? origin से पास होगा. ओके? understood? the points on the circle. x square plus y square minus 2x minus 3 equal to 0. at which the tangents are puzzle to the x-axis. हमें इस curve पर, इस circle पर ऐसे point को find out करना है. जहाँ पर tangent कैसी हो? x-axis के parallel हो. तो हम क्या करेंगे? जो tangent का slope है. जो भी line x-axis के parallel होती है. उसका slope क्या होता है? 0 होता है. any line, parallel to x-axis having slope 0. तो हम इसे differentiate करेंगे एक बार. और tangent की slope को dy upon dx को 0 के एक कुल करेंगे. okay? so this is differentiating the curve with respect to x. x-square का differentiation 2x होगा. y-square का differentiation 2y. dy upon dx, x का 2x का minus 2 और 3 का 0. so this is dy upon dx equal to 2 minus 2x. dy upon dx equal to 2 minus 2x upon 2y. dy upon dx equal to 2, 1 minus x. upon 2y. इस से cancel हो गया. तो dy upon dx equal to हो जाएगा, 1 minus x upon y. कितना हो जाएगा? dy upon dx equal to 1 minus x upon y हो जाएगा. अब अब let's point of contact, point of contact, point of contact is x0, y0. तो dy upon dx at x0, y0 is 1 minus x0 upon y0. 1 minus x0 upon y0. अब यह 0 के इक्कुल होगा क्योंकि यह tangent का slope है और tangent x-axis के parallel है. तो इसका value किसके इक्कुल होगा? 0 के इक्कुल होगा. तो 1 minus x0 upon y0 equal to 0. 1 minus x0 equal to 0. तो this is x0 equal to 1. तो x-coordinate कितना आगया? उसका 1 आगया. अब x इस coordinates को हम skirm में रखेंगे, तो हमें क्या मिल जाएगा? y-coordinate भी मिल जाएगा. Okay, so this is x-coordinate is 1. So 1 square y0 square minus 2 into 1 minus 3 equal to 0. This is 1 plus y0 square minus 5 equal to 0. y0 square minus 4 equal to 0. y0 square equal to 4. y0 equal to plus minus 2. So, required point. required point क्या होंगे? 1,2 and 1,-2. This is our final answer. इन दो point पर tangent कैसे होंगे? x-axis के parallel होंगे. Find the equation of the normal at point. am square am cube for the curve a y square equal to x. हमें इस curve का इस point पर normal के equation को क्या करना है? Find out करना है. ठीक है? तो सबसे पहले हम curve का differentiate करेंगे. तो 2 by dy upon dx और साथ में a भी रहेगा. a equal to क्या होगा? 3x square होगा. देखो, y square का differentiation क्या होगा? 2 by dy upon dx होगा. x cube का differentiation क्या होगा? 3x square होगा. a into है तो into में ही रहेगा. तो dy upon dx equal to हो जाएगा. 3x square upon 2a y. ओके? अब slope of tangent. slope of tangent. at am square am cube. this is क्या होगा? minus 1 upon dy upon dx होगा. इस slope है. ओके? so this is minus 1 upon 3x square upon 2a y. यहां फर्म x की जगह क्या put करेंगे? x की जगह हम am square put करेंगे और y की जगह क्या put करेंगे? am cube put करेंगे. ओके? so this is minus 1 upon 3 am square का whole square upon upon 2a am cube. okay? so this is 2a square m cube upon 3 into a square m raised to power 4 minus. so this is so this is देखो 1m से a बचेगा अपना minus 2 upon 3m. इतना बचेगा यह. minus 2 upon 3m. देखो. a square से a square cancel हो जाएगा. m cube से m raised to power 4 से m बचेगा. इतना बचेगा. इतना बचेगा. इतना बचेगा. नॉर्मल का स्लूप होगा यह. नॉर्मल का स्लूप क्या होता है? minus 1 upon d y upon d x होता है. तो इतना बचेगा. इतना माइनस 1 3x square upon 2a y. यह value रखदी गहीं. simplify किया. तो इतना बचेगा. अब equation of normal. equation of normal. equation of normal क्या होगा? y minus y1. a m cube. equal to slope. this is the slope. minus 2 upon 3m. into x minus x1. x a m square. देखो यहाँ पर इस formula का इतना बचेगा. y minus y1. equal to slope. x minus x1. इस वाली formula का इतना बचेगा. उस line का equation. x1, y1 से pass हो रही है. जिसका स्लूप दिया हुआ है. तो हम इसको आप simplify कर लेंगे. this is 3m by minus am cube equal to minus 2x minus am square. so this is 2x left hand side में ले गए. plus 3m by equal to 2am square plus 3am raised to power 4. so this is 2x plus 3my. इसमें इसे am square common लिया गया. तो 2 plus 3m square. फिर हम इसे right hand side में ले आए. so this is the our required equation of tangent. find the equation of normal line to y equal to x cube plus 2x plus 6 which is parallel to the line 14y plus x plus 4 equal to 0. हमें इस curve के normal के equation को find out करना है. वह normal कैसा है? इस वाली line के parallel है. तो हमें पता है के dy upon dx tangent की slope बताता है. माइनस 1 upon dy upon dx किसकी slope बताता है? normal की slope बताता है. दोनों की slope को हम क्या करेंगे? equal करने के बाद point of contact को क्या करेंगे? find out करेंगे. वह जैसी हमें point of contact मिल जाएगा. हम equation of normal को भी क्या करेंगे? find out करेंगे. ओके? so सबसे first we have to differentiate this equation. so dy upon dx equal to 3x square plus 2. this is the slope of tangent. अब slope of normal. देखो. slope of normal. क्या होगा? minus 1 upon dy upon dx होता है. slope of normal minus 1 upon dy upon dx होता है. तो this is क्या हो जाएगा? minus 1 upon 3x square plus 2 हो जाएगा. ओके? now. slope of 14 by plus x plus 4 equal to 0. दोखो, slope का क्या formula होता है? किसी भी line का slope का formula इसे निकलता है. minus coefficient of x upon coefficient of y से इस line को. find out करते हैं हम सो this equal to minus 1 upon 14. this equal to minus 1 upon 14. तो इसके slope क्या हो जाएगा? minus 1 upon 14. इस line का क्या हो जाएगा? slope हो जाएगा. ओके? अब ये दोनों आपस में क्या होंगे? क्योंकि normal और ये वाली line आपस में कैसी है? पैदल है. इस से हमें कर लेंगे. minus 1 upon 3x square plus 2 equal to minus 1 upon 14. ओके? तो इस इज 3x square plus 2 equal to 14. 3x square equal to 14 minus 2. 3x square equal to 12. और x square equal to क्या हो जाएगा? 4 हो जाएगा. ओके? x square equal to 4. तो x equal to क्या हो जाएगा? plus minus 2 हो जाएगा. x equal to कितना आगया? plus minus 2 आगया. understood? अब हम x की value को रखके y की value को क्या करेंगे? find out करेंगे. ओके? तो यहाँ पर हम x को क्या लेते हैं? 2 ले रहे हैं. वो इसमें y की value पुट करते हैं. इसमाल एक क्योशन में. दिस इस 2 का cube plus 2 into 2 plus 6. दिस इस 8 plus 4 plus 6. दिस इस 18. क्या हो जाएगा यह? 18 हो जाएगा. तो आपको एक point मिल गया. point of contact. point क्या मिल गया? 2,18 मिल गया है. अब हम इस 2,18 पर equation को find out करने हैं. उस normal के equation को. equation of normal. equation of normal. normal के equation को हम क्या करने हैं? find out करने हैं. normal का equation क्या होगा? उस line का equation 2,18 इस वाली point से pass हो रहा है. जिसकी slope कितनी है? minus 1 upon 14 है. so this is by minus 18 equal to minus 1 upon 14 x minus 2. so this is 14 by minus 18 into minus x minus 2. this is 14 by अब इन दोनों का आप इन्टू कर लेना 18 into 14 this is minus x plus 2. ओके? अभी minus x इस तरफ जाएगा so x plus 14 by equal to 2 plus यह हो जाएगा 18 into 14 यह अपना एक answer आजाएगा इनका multiply करने पर हैट करेंगे तो यह का आपको answer मिल जाएगा. okay understood? now अब दूसरा देखे अब एक इसकी value minus 2 भी आ रही है क्या रही है? minus 2 भी आ रही है तो minus 2 पर देखते हैं हम इसको okay अब if x equal to minus 2 suppose करो x equal to क्या होगा? minus 2 होगा तो y की value को हम find out करते हैं y equal to क्या होगा? minus 2 का cube plus 2 into minus 2 plus 6 y equal to कितना हो जाएगा? minus 8 minus 4 plus 6 equal to minus 6 हो जाएगा तो प्वांट हो जाएगा आपका minus 2 कॉमा minus 6 हो जाएगा 2 कॉमा minus 6 हो जाएगा ओके अब प्वांट हो गया slope यही रहेगा इस प्वांट से हम find out करते हैं so equation of normal equation of normal this is y plus 6 equal to minus 1 upon 14 x plus 2 okay so this is 14 y plus 6 into 40 84 equal to minus x minus 2 okay so x plus 14 y plus इसको भी हम इसले ले लें 36 equal to 0 हो जाएगा तो आपका एक आंसर यह होगा एक आंसर यह भी होगा यह भी आपका आंसर है यह भी आपका क्या है आंसर है ओके अंडेस्टूट इस तरह से हम उनने क्या करते हैं सॉल्व करते हैं इक्वल टू 4a सो dy upon dx equal to 4a upon 2y हो जाएगा अब dy upon dx at 80 square comma 280 80 square comma 280 पर dy upon dx कितना होगा 4a upon 280 सो दिस इज 2 से 2 cancel 2 upon t हो जाएगा कितना हो जाएगा 2 upon t होगा इहां पर 2 और आएगा तो 1 upon t हो जाएगा कितना होगा 1 upon t dy upon dx कितना हो जाएगा 1 upon t हो जाएगा at 80 square comma 280 पर ओके देखो दिस इज दा slope of tangent अब हमें equation of tangent देखो कैसे निकलेगा equation of tangent tangent at किस point पर नेकालना हमे 80 square comma 280 तो हम दो किस फार्मिले का इज़ करेंगे by minus by 1 equal to m x minus x1 this is x1 this is by 1 और ये क्या हुआ m होगा so by minus by 1 2 at equal to m बन अपॉन t x minus at square t by minus 2 at equal to x minus at square तो ty minus 2 at square equal to x minus at square okay so ty equal to x minus at square plus 2 at square so this is ty equal to हो जाएगा ty equal to x plus at square या फिर y equal to बन अपॉन t x plus at तो या तो यह answer हो जाएगा यह answer हो जाएगा यह किसका equation आ गया tangent का equation आ गया अब normal का equation slope of normal slope of normal माइनस बन अपॉन dy अपॉन dx होता है minus बन अपॉन dy अपॉन j right m अपॉन chic normal का slope क्या होता है minus one अपॉन dy अपॉन dx होता है तो minus t हो जाएगा equation of normal equation of normal at कि स्पॉंट पर चाहिए हमें स्पॉंट पर 80 स्क्वाई कॉमा 280 This is by minus by 1 एही फार्मूला इज होगा equal to m x minus x वनिहाँ पर m इज होगा slope of tangent का इज होगा तो by minus 280 equal to m की जगे minus t आएगा x minus 80 स्क्वाई This is by minus 280 equal to minus t x plus 80 q अब this is by equal to minus t x plus 280 plus 80 q This is the required equation of normal, a normal का equation हो जाएगा, तो हमने क्या किया सबसे पहले differentiation किया को एक बार, differentiation करने से हमें क्या मिला slope of tangent मिला, यह tangent का हमें क्या मिला, slope मिला तो d y हमने इस point पर find out कर लिया tangent का slope तो इहाँ पर जहाँ जहाँ x था होँ, 80 स्क्वाई रखा और जहाँ y था होँ, 280 रखा तो y की जगे 280 रखा तो यह बनना पॉंटी बचा तो इस बनना पॉंटी इस दा slope of tangent हमने बन पॉंट फॉंट का यूच किया y minus y1 equal to m x minus x1 का यह x1 y1 हो जाएगा m क्या है, यहाँ पर बनना पॉंटी है यह value रखेंगे तो हमें tangent का equation मिल गया और हमें slope of normal क्या बताता है minus 1 upon dy upon dx normal का slope बताता है find the equation of tangent and normal to the hyperbola x square upon a square minus y square upon b square equal to 1 at the point x0 by 0 ओके, तो सबसे पहले हम dy upon dx को क्या करेंगे, find out करेंगे so d upon dx x square upon a square minus y square upon b square equal to d upon dx 1, x square का differentiation 2x होगा, so 2x upon a square minus 2y by square का differentiation 2y by dy upon dx 1 upon b square 1 का differentiation 0 so d by upon dx हो जाएगा, b square x upon a square by slope of tangent at x0, y0 so m1 equal to b square upon a square this is x0 upon y0 equation of tangent क्या होगा? y minus y0 equal to m1 x minus x0 इस point पर tangent का equation y minus y0 equal to b square upon a square x0 upon y0 this is the m1 x minus x0 ok ok a square by not को cross multiplication से इस्तरफ ले गएगे तो a square by not y minus y0 equal to b square x0 x minus x0 ok इस y0 का अंदर into किया इधर x0 का अंदर into किया ok इस b square को यहां लेके आए a square को इसके निचे लेके y y0 minus y0 square upon b square equal to x x0 minus x0 square upon a square opposite of LCM सो y y0 upon b square minus y0 square upon b square equal to x x0 upon a square minus x0 square upon a square ok इसको minus x not square upon a square को left hand side में ले गए ok वो इस वाले portion को right hand side में ले गए so this becomes this ok अब देखो इस वाला point x0 by not is curve के उपर लाई कर रहा है तो यह उसे satisfy करेगा तो x0 square upon a square minus y0 square upon b square की value क्या होगी बन होगी so this is the required equation of tangent a tangent का क्या हो जाएगा equation हो जाएगा ok understood अब हमें normal के equation को find out करना है करने के लिए हमें यहाँ पर normal की slope का use करना पड़ेगा इसकी slope का use करना पड़ेगा normal की slope का use ok तो normal के लिए slope क्या होगी टेंगेंट का slope डिस बन है तो normal का slope हम कैसे find out करेंगे m1 into m2 equal to minus 1 m1 कितना है b square x naught upon a square y naught m2 equal to minus 1 so this is m2 equal to minus a square y naught upon b square x naught this is the slope of normal normal और tangent आपस में कैसी होती है perpendicular होती है यदि tangent की slope m1 है और normal की slope m2 है तो m1 into m2 equal to क्या होगा minus 1 होगा यह हमने tangent का slope पुट किया यहाँ पर यह normal का slope थे तो m2 equal to normal का slope आगया अब equation of normal equation of normal क्या होगा x naught y naught हमें कहाँ पर निकालना है x naught y naught पर normal के equation को find out करना है so this is y minus y naught equal to m2 x minus x naught y minus y naught m2 minus a square y naught upon b square x naught x minus x naught okay clear अब देखो इसको हम स्टरब ले जाएं so this is b square x naught by minus y naught equal to minus a square y naught x minus x naught okay understood okay now this is therefore b square x naught y minus x naught y naught equal to minus a square y naught x naught minus x naught y naught okay so this is अब देखो okay so a square को हम इसके नीचे लाएंगे और b square को इदर इसके नीचे लाएंगे so this is by minus by naught x naught upon a square equal to minus by naught x minus x naught upon b square अब इसको हम स्टरब लाएंगे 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 left-hand side so by minus by naught into x naught upon a square plus x minus x naught into by naught upon b square equal to 0 this is required equation of normal this is the other answer okay normal का required answer हो जाएगा यह find the equation of the tangent to the curve by equal to root 3x minus 2 which is parallel to the line 4x minus 2y plus 5 equal to 0 हमें इस curve का tangent find out करना है कैसा tangent जो इस line के parallel हो सबसे पहले हम dy upon dx को find out करेंगे तो 1 upon 2 root 3x minus 2 into 3 3 कैसे आए 3x minus 2 का differentiation करेंगे तो वो 3 आएगा अब slope this is the slope of the tangent dy upon dx is the slope of the tangent slope of a line 4x minus 2y plus 5 equal to 0 हम कैसे नकालेंगे m equal to minus coefficient of x upon coefficient of y से तो m equal to क्या हो जाएगा m equal to होगा यहाँ पर minus x का coefficient कितना है 4 है upon y का coefficient कितना है minus 2 है तो इस slope कितनी हो जाएगी 2 हो जाएगी ओके so this slope and this slope is equal to 1 upon 2 root 3x minus 2 into 3 equal to 2 so 1 upon root 3x minus 2 equal to 4 by 3 ओके and squaring both side हम इसका क्या करेंगे दोनों तरफ squaring करेंगे तो this is 1 upon 3x minus 2 equal to 16 upon 9 और हम इसको solve करेंगे तो हमें x equal to क्या मिलेगा 41 upon 48 मिलेगा अब इस x को हम इस curve में पूट करेंगे by equal to root 3x minus 2 वाले curve में पूट करके y की value को find out करेंगे so by equal to root 3 x की value 41 upon 48 minus 2 this is root 41 upon 16 minus 2 और इसको हम simplify करेंगे तो by equal to कितना जाएगा 3 upon 4 so point of contact is 41 upon 48 3 by 4 equation of tangent by minus by 1 this is by 1 equal to slope 2 x minus x 1 LCM लिया 4 by minus 3 upon 4 equal to इदर LCM लेंगे तो 48 48 x minus 41 upon 48 इसको हम simplify करेंगे तो 24 by minus 18 equal to 48 x minus 41 होगा और जो अपना final answer होगा वो फाइनल answer होगा 48 x minus 24 by equal to 23 is our final answer the slope of the normal to the curve by equal to 2 x square plus 3 sin x at x equal to 0 सबसे पहले हम इसे एक बाइद दिफेंशीट करेंगे तो dy upon dx क्या होगा 4 x plus 3 cos x होगा 2 x square का differentiation 4 x sin x का cos x अब slope of normal क्या होता है minus 1 upon dy upon dx होता है तो जो माइनस 1 upon 4 x plus 3 cos x होगा अब x equal to 0 पूचा है तो slope क्या हो जाएगा at x equal to 0 पर हमें हाँ पर find out किये लेते हैं at x equal to 0 ok so m equal to हो जाएगा minus 1 upon 4 into 0 plus 3 into cos 0 cos 0 की value 1 होती है तो m equal to minus 1 by 3 तो अपना d answer हो जाएगा क्या हो जाएगा इसका answer d हो जाएगा the line y equal to x plus 1 is a tangent to the curve इतने इतने at the point point of contact को find out करना है हमें किसको find out करना है point of contact को ok so y square equal to 4X d y upon d x इसको हम different sheet करेंगे तो क्या हैगा y squareating decision to y d y upon d x होगा x का 4 x का requirement so this is d y upon d x equal to 4 upon 2 by equal to 2 upon by यह आ गया dy upon dx this is the slope of tangent okay so and slope of y equal to x plus 1 h बन होगा अभी दोनों को हम इत्कुल कर दें क्योंकि यह दोनों slope हैं आपके so 2 upon y equal to 1 this is y equal to 2 आ जाएगा 2 आ जाएगा y की value कितनी हो गई 2 हो गई होगी अब y की value को हम इसमें put कर देंगे तो हमें x की value मिल जाएगी okay so this is 2 का square equal to 4x so x equal to क्या जाएगा वन आ जाएगा तो point हो जाएगा 1,2 हम इसे एक दूशे तरीके से भी solve कर सकते हिटें ट्राइल मेथाट से कैसे करेंगे उसको हम इसे option में से ऐसे point को find out करेंगे जो इन दोनों को क्या कर रहा हूँ satisfy कर रहा हूँ देखो यह 1,2 है क्या है यह option लेते हम पहले 1,2 अब 1,2 y equal to x plus 1 को satisfy करके देखते हैं y की जगह हम y coordinate रखेंगे x की जगह x coordinate रखेंगे दौनों एक को ला गए तो यह y equal to x plus 1 को क्या कर रहा satisfy कर रहा है अब इसको देखते हम y square equal to 4 x तो y की जगह क्या रखा 2 रखा 4 into 1 तो इन दौनों को आपस में क्या कर रहा satisfy कर रहा है तो अपना option क्या हो जाएगा यह हो जाएगा हम ऐसे point को select करेंगे अब रजी मालों ए इन दौनों को satisfy नहीं कर रहा होता था हम भी point को लेते understood